नेटफ्लिक्स इंडिया क्या कम था टॉर्चर करने के मामले में? अरे नहीं नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं। अरे टीटू, वो बैकग्राउंड में म्यूजिक तो लगा यार। नेटफ्लिक्स इंडिया क्या कम था टॉर्चर करने के मामले में? नेटफ्लिक्स इंडिया क्या कम था टॉर्चर करने के मामले में, जो जी फाइव भी उतर आया इस मैदान में। और अगर अब तुम ये सोचो कितनी वाहियात शायरी थी, और अगर अब तुम ये सोचो कितनी वाहियात शायरी थी, उनको एक बात कह दूं कि मूवी कौन सी अच्छी थी। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूं ghoomketu के बारे में, जिसे जी फाइव पर रिलीज किया गया। वैसे ये मूवी जो है वो बहुत पहले आ चुकी थी, बट ये थिएटर में नहीं आई थी, पता नहीं क्यों नहीं आई थी, कोई फाइनेंशियल मिल रहा था नहीं मिल रहा था, मुझे इसका रीज़न नहीं पता। बट इसको ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज किया गया है अभी थोड़े टाइम पहले। इसके राइटर और डायरेक्टर एक ही हैं, पुष्पेंद्र नाथ मिश्रा। वैसे ये सही है, अब इस बार एक ही लट से काम चल जाएगा। इसमें कास्ट Nawazuddin Siddiqui, Ragini Khanna, Richa Chadha, Anurag Kashyap. ये Anurag Kashyap सच्ची में मेरा फेवरेट इंसान है, इसके बारे में तो मैं स्पेशली बात करने वाला हूँ। और इसके अंदर गेस्ट अपीयरेंस के तौर पे अमिताभ बच्चन, रणवीर सिंह, सोनाक्षी सिन्हा, ये सब हैं। अब मैं एक बात क्लियर कर दूं, Nawazuddin Siddiqui सर अपनी एक्टिंग के मामले में बहुत ज़बरदस्त है, लेकिन क्या सिर्फ और सिर्फ एक्टिंग के तौर पे एक मूवी को हिट थोड़ा ना कराया जा सकता है? एक्टिंग के साथ साथ कहानी होनी भी तो जरूरी है। इसको मैं आपको सिंपल शब्दों में समझाने की कोशिश करता हूँ। एक बंदर के हाथ में अगर एक बंदूक पकड़ा दी जाए तो बंदूक तो अपना काम सही ढंग से कर रही है, लेकिन बंदर के पास दिमाग नहीं है, उसे चलाने कहाँ है, तो वो लोगों को मारने के लिए उसका यूज करेगा ना। और हाँ, अब ये मत हो जाए कि बंदर इस बात से ऑफेंड हो जाए और उनकी एक कम्युनिटी है और वो सोशल मीडिया पर बहुत एक्टिव है, और ये बंदरों की कम्युनिटी इस बात से ऑफेंड होकर उन्होंने इस वीडियो पर स्ट्राइक मार दी। उम्मीद करता हूँ बंदरों की कम्युनिटी नहीं है। अब मैं इसकी कहानी समझाने की कोशिश करता हूँ जो बेसिकली इसमें है नहीं। ghoomketu नाम का प्राणी जिसे प्ले किया Nawazuddin Siddiqui सर ने, तो वो मुंबई जाता है राइटर बनने की उम्मीद में कि वो मूवीज में जाकर, मुंबई जाकर मूवीज में अपनी कहानी लिख सके। तो ghoomketu बिना बताए अपने घर वालों को, सिर्फ और सिर्फ अपनी बुआ को बताकर वो मुंबई चला जाता है। उसकी बुआ भी बाकी घर वालों को नहीं बताती, क्योंकि अगर वो बता दे तो वो मुंबई जाकर वापस उसे गांव में यानी उत्तर प्रदेश में वापस ले आएंगे। तो इसलिए घर वाले इस चीज़ से दुखी हैं और वो पुलिस स्टेशन चले जाते हैं, कंप्लेंट लिखाते हैं। और ghoomketu का जो परिवार है उसका पॉलिटिकल में भी थोड़ा बहुत दबदबा है, इसलिए वो पॉलिटिकल प्रेशर डालते हैं उत्तर प्रदेश पुलिस पे। और उनको पता होता है कि Nawazuddin Siddiqui यानी ghoomketu कहाँ जा सकता है, वो मुंबई ही जा सकता है क्योंकि उस पर भूत सवार है राइटर बनने का या हीरो बनने का, जो इसमें दिखाया गया है। तो वो पॉलिटिकल दबाव बनाते हैं मुंबई पुलिस पर। तो मुंबई पुलिस इस गुमशुदा के केस पर प्रायोरिटी देती है और इंस्पेक्टर बदलानी को इस केस पर लगा देती है। इंस्पेक्टर बदलानी जिसे प्ले किया है Anurag Kashyap ने, कसम से ये बंदा मेरा फेवरेट बन गया है, ये जो एक्टिंग की है इस मूवी में। और अखबारों में एक न्यूज छपने लगी है।
क्या खबर छपी है? अब घोड़ों की रेस में गधे भी दौड़ेंगे। आई।
Ghoomketu के पास तीस दिन का ही समय होता है, क्योंकि उसके पास तीस दिन के रुपए होते हैं कि तीस दिन के अंदर वो कोई कहानी लिख सके और अपना नाम कमा सके। उधर इंस्पेक्टर बदलानी को तीस दिन दिए होते हैं, कहीं उस अगर वो तीस दिन के अंदर Ghoomketu को नहीं ढूंढ पाया तो उसका ट्रांसफर ऐसी जगह करा देंगे कि वो घूस तो दूर घास भी नहीं खा पाएगा। साथ ही साथ Ghoomketu के परिवार की भी कहानी दिखाई गई है, उनमें अजीबोगरीब करैक्टर जो है वो इसमें डाले गए हैं। खैर ये जो मूवी आप देखने बैठोगे 10 से 15 मिनट, हाँ बेशक थोड़ी बहुत हंसी आएगी, मुझे भी ऐसा ही फील हुआ 10 से 15 मिनट के बाद। फिर उसके बाद ये मूवी एंटरटेनमेंट नहीं रह जाती, ये आपके लिए एक टॉर्चर बन जाती है, यानी आपकी सहन शक्ति की परीक्षा लेने लग जाती है। अब मेरी प्रार्थना इन जैसे आर्टिस्ट से कि जीने दो, अरे यार ऐसे नहीं टीटू यार, वो बैकग्राउंड में थोड़ा सैड म्यूजिक लगाना यार, ऐसे फीलिंग नहीं आएगी ना, दिल का दर्द बयां करना है यार, लगा एक बार जरा, जीने दो यार। कोरोना के चलते जॉब तो जा ही चुकी है, और अब ऐसी सीरीज या मूवी दिखाकर जो सांसें बची हुई हैं उन्हें तो मत छीनो यार। घर में माँ बाप हैं, उनका इकलौता बेटा हूँ, उनका ख्याल रखना है यार, प्लीज़ यार जीने दो, मत बनाओ ऐसी मूवीज या सीरीज यार प्लीज़। हाँ टीटू सही से हुआ है ना? अब इस उम्मीद में हो कि मैं इस मूवी को कोई स्टार देने वाला हूँ, <laughs> नहीं यार, मैं इसमें सच्ची गाली देने वाला था, लेकिन क्या करूं, मैं शक्तिमान ने जब से मुझे मना किया है ना गाली देने से, मैं तब से बंद गया हूँ, कोई गाली नहीं दे सकता हूँ। बट ये कब तक उनकी बात मानूंगा ये मुझे खुद नहीं पता, लेकिन अगर ऐसी वाहियात चीज़ें आती रहीं तो एक दिन ये शक्तिमान वाली बात भी मुझे छोड़नी पड़ेगी। खैर इस मूवी को मैं कुछ भी नहीं देना चाहूँगा। अगर किसी ने गलती से मूवी देख ली है तो प्लीज़ अपने विचार या अपना दर्द नीचे कमेंट में बॉक्स में लिख सकते हो, मैं आपके साथ वहाँ पर उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। और जो बाकी बच गए जिन्होंने नहीं देखी है तो प्लीज़ अपनी लाइफ को अगर सही रखना चाहते हो, अपने माइंड को सही रखना चाहते हो और दर्द नहीं चाहते हो अपने दिल में या अपने दिमाग में कोई कचरा नहीं डालना चाहते हो, तो प्लीज़ यार दूर रहो इस चीज़ से। मेरी तो मजबूरी थी इसे देखना क्योंकि रिव्यू करना था। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।